राजधानी दिल्ली में आज सेकंड कर्फ्यू का दूसरा दिन है। डीडीएमए के गाइडलाइन के अनुसार और दिल्ली सरकार के आदेश के मुताबिक कोरोना को देखते हुए कर्फ्यू में दुकानें पूरी तरह से बंद कर दी गई हैं। सिर्फ असेंशियल सर्विस की दुकानें ही खुली हुई हैं। वहीं दूसरी तरफ दिल्ली पुलिस की टीम भी सड़क पर मौजूद है, सतर्क है और शक होने पर जांच भी कर रही है। यह तस्वीर दिल्ली हरियाणा के झरोदा बॉर्डर की है, जहां आप देख सकते हैं कि किस तरह यहां पर बाबा हरिदास नगर थाना की पुलिस टीम बॉर्डर पर तैनात होकर गाड़ियों की चेकिंग कर रही है। संदिग्ध होने पर पहचान पत्र देख रही है, गाड़ियों की तलाशी ले रही है और संतुष्ट होने पर ही उन्हें आगे जाने दे रही है। पुलिस टीम को इस बॉर्डर पर ना तो कड़कड़ाती ठंड से चिंता है और ना ही किसी चीज से उन्हें घबराहट है। पुलिस बस अपना काम कर रही है और कोरोना से लोगों को बचाने की कोशिश में लगी हुई है।